हेलो दोस्तों, मैं हूं सफल और आप देख रहे हैं सफल वीलॉग। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से यूपीसीटी से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है। तो इसी सिलसिले में यूपीसीटी, एमसीए और एमबीए के जो प्रिपरेशन को लेकर हमने ये वादा किया था कि हम चैनल के जरिए आप तक जो सारी एमसीए और एमबीए के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स के जो सॉल्यूशंस हैं उनको प्रोवाइड ही नहीं कराएंगे, साथ ही साथ आपको समझाएंगे भी कि किस प्रकार से ये सॉल्यूशंस आ रहे हैं। तो इस वीडियो के जरिए पीडीएफ के जरिए सारे क्वेश्चन पेपर्स के जो आंसर्स हैं, सॉल्यूशंस हैं, विद सॉल्यूशन उसको सॉल्व करते हुए सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। साथ ही साथ एमसीए के अगर आप स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एमसीए के जो टॉप गवर्नमेंट बेस्ट कॉलेज की वीडियोज़ है वो डली हुई है। एमसीए का अगर अभी तक आपको सिलेबस नहीं पता है तो डिटेल वाइज सिलेबस डिस्कस कर रहा है रखा है, तो जाकर देख लीजिएगा। तो एमसीए में जो चार पार्ट होते हैं, सबसे पहले मैं बता दूं एमसीए और एमबीए के सिलेबस में दो सिमिलरिटी हैं। एक है, एक जो पार्ट है वो है numerical aptitude and analytical reasoning, analytical aptitude, और दूसरा है रीजनिंग एंड लॉजिकल डिडक्शन। तो इन दो चैप्टर्स को हम क्लियर करेंगे। साथ ही साथ कंप्यूटर अवेयरनेस और जो इलेवन ट्वेल्थ मैथ के लेकर भी हम कुछ वीडियोस प्रोवाइड कराएंगे। तो एमसीए और एमबीए का जो numerical aptitude and analytical aptitude जो है वो सेम ही है। तो आज के वीडियो में एमसीए और एमबीए दोनों के लिए ये खास होने वाली है। लेक्चर वन है जिसमें हम आज प्रीवियस ईयर 2019 का जो क्वेश्चन पेपर है उसको डिस्कस करेंगे। तो सीधे क्वेश्चन पेपर की शुरुआत करें इससे पहले मैं बता दूं, अगर आप वीडियो पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना हमारे चैनल और शेयर करना हमारी वीडियो को। तो हम सीधे आपके टॉपिक पर बात करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, इसको लेकर अगर आपके कोई भी अच्छे कमेंट्स हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर लिखना। साथ ही साथ मैं बता दूं, अगर आप चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आज से लगातार पंद्रह दिन के अंदर, चौदह पंद्रह जितने दिन रह गए हैं उनके अंदर एमसीए और एमबीए वालों के लिए खास ये चैनल होने वाला है। तो इस वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को प्लीज़ नए आए तो सब्सक्राइब कर लेना। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की हम सीधे आपको बात करते हैं। A regular polygon has external angle 360 then the number of sides is. तो ये पहला क्वेश्चन है। सबसे पहले मैं बता दूं कि क्वेश्चंस को हम पीडीएफ के फॉर्म में सारे लेके आए हैं। अब आपको मैं बता दूं, इस वीडियो के जरिए हम सारे क्वेश्चंस पीडीएफ के फॉर्म में दिए हुए हैं, उनको एक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram channel की दो लिंक दी हुई हैं। पहले चैनल है जिसमें पीडीएफ डलेगी जो सफल ब्लॉग नाम से है, और दूसरा चैनल है सफल ब्लॉग आर्मी नाम से। इन दोनों चैनल्स को आपको ज्वाइन करना है, क्योंकि एक में पीडीएफ डलेगी और दूसरे में डिस्कस किया जा सकता है कोई भी क्वेश्चन है या कुछ भी है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन की। अगर आपको पूरे जो क्वेश्चन की पीडीएफ है एक साथ डाउनलोड करनी है तो ज़रूर हमारे चैनल को ज्वाइन करके अभी पीडीएफ ले आइए, क्योंकि पीडीएफ सामने रख के आप पढ़े होंगे। वैसे हम सामने आपके क्वेश्चन रख दिया है, क्वेश्चन को गौर से पढ़ लेना क्योंकि दोबारा मैं इधर पे नहीं आऊँगा। तो प्लीज़ कॉपी पेन रख के बैठेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, regular polygon has external angle three sixty three thirty six degree then the number of sides. इसमें कह रहा है एक समबाहु का बहिष्कोण थर्टी सिक्स डिग्री है, तब उसकी भुजाओं का की संख्या क्या होगी।
जैसा कि आप जानते हैं कि जो इंग्लिश में पेपर प्रीवियस ईयर में होता था और हिंदी दोनों में, मगर इस बार केवल इंग्लिश में होना है तो मैं हिंदी में समझा तो दे रहा हूँ, मगर याद रखें कि आपका जो इस बार पेपर होगा वो इंग्लिश में होगा। तो regular polygon has the external angle 360। तो सीधे हम सॉल्यूशन की बात करें तो आप देख पा रहे होंगे कि जो एक्सटर्नल एंगल है वो थ्री थर्टी सिक्स डिग्री है। तो जो जितने भी एंगल्स होंगे रेगुलर पॉलीजन के, वो जो टोटल एंगल्स होंगे वो सारी जो साइड्स के sum of external angle of any regular polygon क्या होता है, 360 डिग्री होते हैं। जितने भी उनका जो जोड़ होता है, उनका जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अगर हम सम इसमें क्या पूछा गया है क्वेश्चन में, तो आपको क्या बताना है, मैं आपको फैसिलिटी साइड्स बतानी है। तो जो एक एंगल दिया गया है 360, तो एक्सटर्नल एंगल क्या दिया गया है 360। तो अब हम कह सकते हैं थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स दिया गया है, तो हम कह सकते हैं thirty six S is equal to three sixty. तो S is equal to thirty six upon three sixty. तो थर्टी सिक्स से थ्री सिक्स, थ्री सिक्सटी काटेंगे तो थर्टी सिक्स वन और जीरो यानी टेन आ जाएगा। आपने इतनी सिंपल मैथ तो पढ़ी होगी कि आप किस प्रकार से इसको, हम्म, सिंप्लीफाई करेंगे three sixty upon thirty six को, है ना। अब अगले क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन कह रहे हैं इन ट्रायंगल ए बी सी और वो angle B is equal to 90 degree, A B is equal to 12, B C is equal to 16। Let D E be point on A B, B C respectively, so that D is equal to 10, then A E is equal A E plus C D is equal to. तो इसमें कहा गया है एक त्रिभुज है ए बी सी जिसका जो एक कोण है 90 डिग्री यानी बीस बी कोण है वो है समकोण यानी 90 डिग्री, ए बी ए बी है बारह, बी सी है सोलह। मान, मानते हैं कि डी और ई क्रमशः ए बी और बी सी के एक बिंदु पर हैं, यानी जहाँ ए बी और बी सी है वहाँ डी और ई हैं। तब डी इज इक्वल टू दस दिया है तो A E square plus C D square ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अपन को एक सबसे पहले समकोण त्रिभुज बना लें जो कि 90 डिग्री का हो, यानी इसमें एक कोण 90 डिग्री दिया है। तो जब हम समकोण त्रिभुज बनाएंगे तो अपन जो 90 डिग्री का कोण होगा उसको बी मान लेंगे, क्योंकि B is equal to 90 degree दिया, और ऊपर वाले कोण को दे देंगे ए नाम और नीचे वाले को दे देंगे सी नाम। तो जो आधार हो जाएगा वो हो जाएगा बी सी। तो अब हम बात करें जो लंब, जो लंब होगा यानी ए और बी होगी वो होगी 12, क्योंकि उसमें दी है A B is is equal to twelve और B C is equal to sixteen. तो अब हमको निकालना है ए सी। तो आपको फॉर्मूला तो पता होगा कि A C square is equal to A B square plus B C square, जो आपने कक्षा नाइन्थ में या टेंथ में पढ़ा होगा, जो कि ट्रिग्नोमेट्रिकल फार्मूला था, लंब स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर और कर्ण स्क्वायर इज इक्वल टू लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो A C square is equal to A B square plus B C square. तो ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे प्लस सिक्सटीन का स्क्वायर करेंगे तो one forty four plus two fifty six आएगा। तो ए सी स्क्वायर कितना आएगा, जो टोटल आएगा वो आएगा चार सौ नंबर, चार सौ, और डी ई स्क्वायर आएगा तो डी ई का हम बात करें तो जो डी ई दी है वो अपन को ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया है दस, तो डी इज इक्वल टू हो जाएगा टेन का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा हंड्रेड। तो अब हम बात करें क्या निकालना है, A square plus C D square. तो आप, अ, सामने जरूर देखना ए ई स्क्वायर, तो ए और ई आप देख पा रहे हैं जो होगा वो ए सी के बराबर होगा, तो हम कह सकते हैं A A E square is equal to A C square और प्लस सी डी स्क्वायर दिया, सी और D, C D square D E square, तो अपन कह सकते हैं A E square plus C D square is equal to A C square plus D E square. तो ए सी स्क्वायर कितना है चार सौ और डी स्क्वायर कितना है हंड्रेड, तो A square plus C D square का मान आ जाएगा कितना फाइव हंड्रेड। तो आपको इसका आई होप आंसर आ गया होगा। रिपीट करके आप स्लो मोशन में भी वीडियो देख सकते हैं, थोड़ा सा अगर आपको जल्दी जल्दी में पढ़ा रहा हूँ तो पीछे करके भी आप वीडियो देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्या a goat is tied to a rope fixed at the center of a square field so that the length of the rope is one third of the length of side of field. It, uh, if the goat graze at grass all the grasses grass in the field within its reach the percentage of leftover grasses. तो इसमें कहा गया कि जो एक बकरी है वो रस्सी से एक वर्ग क्षेत्र, वर्ग याद रखिएगा क्या कहा गया, वर्ग क्षेत्र के केंद्र पर इस प्रकार से बांधी गई है। एक वर्ग है यानी क्यूब है, जो स्क्वायर है उसके क्षेत्र में बांधी गई है। एक रस, एक बकरी है जिसको रस्सी से एक वर्ग के बीच केंद्र यानी बीच में सेंटर पे बांधी गई है। एक रस्सी की लंबाई वर्ग की भुजा की लंबाई की एक तिहाई है यानी वन बाई थर्ड है। जो रस्सी की जो रस्सी की जो लंबाई है, जो जो वर्ग दिया गया है, जो स्क्वायर दिया है, वो उसका एक वन बाई थ्री हिस्सा है। तो यदि बकरी अपने पहुंच के भीतर के क्षेत्र की सभी घास चल लेती है तो बची हुई घास क्या होगी? तो यानी उसमें कहा गया है कि जितने भी जो घास है पूरे जो ग्राउंड में उसका एक, अगर रस्सी सेंटर पे बंधी है और रस्सी की जो लंबाई है वन बाई थर्ड है, तो जितनी भी सेंटर की घास होगी वो वन बाई थर्ड ही चरेगी, यानी वन बाई थर्ड चरेगी। तो जो लेफ्ट ओवर यानी जितनी घास बची है उसको बताओ। तो आपको एक बात याद रखना है कि जो स्क्वायर है उसके सेंटर पे रखी गई है और वन बाई थर्ड यानी कि एक तिहाई भाग जो है वो रस्सी, रस्सी एक तिहाई भाग में है, तो उतनी जगह पे बकरी भी होगी। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो एक तिहाई भाग यानी जो वर्ग का एक तिहाई भाग होगा उतनी ही घास चरी है, तो इसमें कितनी घास रह जाएगी, तो आपको कहना होगा साठ से सत्तर परसेंट। यानी आपको कॉमन सेंस लगाना है कि एक तिहाई भाग अगर, अगर चल, चल लिया है तो साठ से सत्तर परसेंट अप्रॉक्सीमेटली होगा। तो डी आंसर इसका करेक्ट है। अब एक स्टेटमेंट दिया है कि ये सही है या गलत, ये स्टेटमेंट इनमें से कौन सा गलत है, इसमें पूछा गया which of the following statement is false. तो इसमें कहा गया है इसमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो गलत है। तो इसका जो सी ऑप्शन है करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं, triangle with the same base and within same parallel lines has the same area. ये जो स्टेटमेंट है वो सही है। ये जो सारे जो स्टेटमेंट्स हैं कक्षा नाइन्थ टेंथ में आपने ज़रूर पढ़े होंगे, जब आपने त्रिभुज वाली चीज़ें पढ़ी होंगी, जो आप कह रहे हैं ट्रायंगल्स की चीज़ें पढ़ी होंगी इंग्लिश मीडियम वाले लोगों ने। तो the diagonal of rectangle bisect each other perpendicular, तो इसमें कहा गया है कि आयत के वर्ग एक दूसरे को समकोण पर द्विभाजित करते हैं। तो क्या ये सही है? ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, इसके कारण से इसका आंसर जो होगा सी आंसर करेक्ट होगा। अब हम बात करें थर्टी फाइव क्वेश्चन की, बहुत सरल क्वेश्चन है जो आपने कक्षा दस का ही क्वेश्चन है। जितने सारे क्वेश्चंस निकल रहे हैं क्लास टेंथ के लेवल के क्वेश्चंस हैं। The number of possible integer value of n of which the equation nine x square plus six n x plus two n square minus one is equal to zero has real root. इसमें कहा क्या, क्या कहा गया है, दो चीज़ें याद रखनी है। जो इक्वेशन है उसमें क्या कहा गया, नंबर ऑफ पॉसिबल इंटीजर्स, इनमें पूछा गया कितने पॉसिबल इंटीजर्स हो सकते हैं जो इक्वेशन है उसमें, और इक्वेशन क्या है, रियल रूट्स है। तो अब हम सीधे आपको पॉसिबल इंटीजर के लिए आपको क्या फॉर्मूला एक लगाना पड़ेगा। तो क्या है वो फॉर्मूला, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं। तो इक्वेशन जो है वो दी है nine x square plus six n x plus two n square minus four is equal to zero. तो ए अपन को कहना, एक आपने इक्वेशन पढ़ी होगा a x square plus b x plus c is equal to zero. तो ए की जगह क्या है, नाइन है, बी की जगह क्या है, सिक्स एन है, और सी की जगह क्या है, two n square minus four. देख पा रहे होंगे ए एक्स स्क्वायर, तो ए की जगह नौ है और बी एक्स, बी की जगह सिक्स एन है और c is equal to zero, तो c two n square minus four जितना है वो हो गया सी। तो फॉर्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है b square minus four a c. Real root का गया है तो b square minus four a c is less than equal zero, क्योंकि रियल रूट का गया। तो अब हम बी स्क्वायर यानी सिक्स एन, सिक्स एन का होल स्क्वायर, तो सिक्स एन का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, thirty six n square minus four into a की वैल्यू कितनी दी है, नाइन इंटू सी की value two n square minus four, तो two n square minus four is less than equal zero, पूरा क्या हो जाएगा लेस देन इक्वल जीरो के। तब thirty six n square minus इसका जब गुणा करेंगे तो आएगा minus seventy two n square plus one forty four. इतनी अगर आप एम सी ए की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बेसिक कैलकुलेशंस तो आप कर ही सकते हैं। तो इतनी जो इक्वेशन आएगी वो होगी लेस देन इक्वल जीरो के। अब हम बात कर रहे हैं minus thirty six n square और इसको घटाएंगे, घटाएंगे तो क्या आ जाएगा minus thirty six n square, क्योंकि इस thirty six n square minus seventy two n square same है, तो इसको घटाएंगे तो minus thirty six n square plus one forty four is less than equal zero. तो वन फोर्टी फोर को वन फोर्टी फोर को थर्टी सिक्स एन स्क्वायर को जब इधर ले आएँगे तो one forty four is greater equal thirty six n square हो जाएगा। तो n square is less than equal क्या हो जाएगा? One forty four upon thirty six, क्योंकि ये कैलकुलेशन है बेसिक, आप कर सकते हैं। तो n is less than equal under root लग जाएगा क्योंकि एन स्क्वायर था, तो आप इधर पे under root one forty four upon thirty six, तो काटेंगे तो क्या आ जाएगा answer? Less than equal plus minus two. तो आप अब देख पा रहे होंगे कि n is equal to plus two और कॉमा माइनस टू, तो प्लस माइनस टू से प्लस टू का अगर आप एक बनाएँगे तो माइनस टू से प्लस टू के बीच में क्या आती है संख्या है? माइनस टू, माइनस टू से लेकर प्लस टू के बीच में कितनी संख्या है? Minus two, minus one, zero, one, two, यानी फाइव। तो जो number of n, number of जो पूछा गया है पॉसिबल इंटीजर्स कितने होंगे? Number of possible integers n जो होंगे वो होंगे फाइव। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये वाला। अब हम चलते हैं चौंतीसवें क्वेश्चन के ऊपर। चौंतीसवें क्वेश्चन, इसमें आपको, आप अपने, आपके पास अगर पीडीएफ है इस पेपर की तो आप देख लीजिएगा, मैं डायरेक्ट इसमें डिस्कस कर दे रहा हूँ। इसमें क्वेश्चन दिया गया था the twelfth term of sequence, इसमें कहा गया है जो दो छः बारह बीस तीस डॉट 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 करके दिए गए हैं, इनका जो बारहवां पद होगा, ट्वेल्थ टर्म होगा, वो क्या होगा? तो पहला क्या है दो, दूसरा क्या है छः, तीसरा क्या है बारह, चौथा क्या है बीस, पाँचवा ज्ञात करेंगे, छठवां, ऐसे ही करके बारह तक। तो मैं बताऊं दो और छः के बीच में कितना गैप आ रहा है, अगर चार जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, दो से चार जोड़ेंगे छः हो जाएगा, अब छः से छः जोड़ेंगे बारह हो जाएगा, बारह से आठ जोड़ेंगे बीस हो जाएगा। तो मैं आपको लग रहा होगा ये कैसे जोड़ रहा हूँ, तो आप देख पा रहे होंगे जो मैं जोड़ रहा हूँ वो दो दो के अंतर में है। तो जितने भी जो आगे बढ़ते चले जाएंगे दो दो बढ़ाते चले जाएंगे, जैसे कि दो से चार जोड़ा छः हो गए, छः से छः जोड़ा बारह हो गए, बारह से आठ जोड़ा बीस हो गए। इसी प्रकार से अगर आप ट्वेल्व तक चले जाएंगे तो एक सौ बत्तीस प्लस चौबीस, दो दो बढ़ाते चले गए तो आंसर होगा one five six. I hope clear हो गया होगा कि आपको देखना है दो छः बारह बीस तीस, सब में गैप देखिए आप कितने का जा रहा है, दो दो का सारा गैप जा रहा है, तो बारह तक पूछा गया तो उतना ही जोड़ते चले जाइएगा, दो बढ़ाते बढ़ा के। तो आई होप सारे क्वेश्चंस हमने डिस्कस करे हैं, पांच क्वेश्चंस जो हमने डिस्कस करे हैं उनको आपको अच्छे से लगाना है। अगर आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगती है और ऐसी वीडियोस चाहिए तो comment करना। अगर अच्छे कमेंट्स आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, इस वीडियो में अच्छी लाइक आते हैं, तो हम ज़रूर आगे वीडियोस प्रोवाइड करते रहेंगे। आई होप आपको सारे डाउट क्लियर कर दिए हैं, पाँच क्वेश्चंस ही डिस्कस करें क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो रही थी। तो बहुत जल्दी से जल्दी हम सारे क्वेश्चन डिस्कस कर देंगे, पाँच हो गए हैं, कल दो वीडियोज़ और आ सकती हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। Thank you for watching this video.